Guys, this is AP, welcome back to my YouTube channel A.P.Sir'ENGLISH. Friends, आज हम लोग डिस्कस करेंगे CDS का पेपर। CDS 2021 का है ये, 14 नवंबर 2021 को लास्ट वीक जो हुआ था वही पेपर हम लोग डिस्कस करेंगे। बेसिकली डिस्कस नहीं, आज हम लोग आंसर की देखेंगे और आप सभी अपना क्वेश्चंस और आंसर्स मैच करिएगा, अपना स्कोर मैच करिएगा। क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं। फोर्टी विंग्स, ये ईडियम हमें बताना है, इस ईडियम का मतलब क्या होगा, फोर्टी विंग्स का मतलब क्या होगा। तो फोर्टी विंग्स आ जाए या फिर कैट नैप आ जाए तो इसे बोलते हैं a very short sleep, basically during the day, दिन के समय जो झपकी ले लेते हैं उसे बोलते हैं अब फोर्टी, फोर्टी विंग्स। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी डॉग हो जाएगा। फ्रेंड्स, हम यहाँ पर टिक नहीं कर पाएंगे, आप आंसर सुनिए और अपने क्वेश्चन बुक में या जैसे भी आप नोट करें हो वहाँ पर आप आंसर मैच कर लीजिए। तो option number D of short sleep during the day, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्वेश्चन का। सेकंड नंबर क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा, life in the raw, life अभी भी किसमें है, रॉ में है, यानी कि life in its natural unembellished state, option number A, second का ए हो जाएगा। थर्ड में a paper tiger, a paper tiger यानी कि टाइगर आपने बनाया किसका, पेपर का, तो दिखने में तो बड़ा खतरनाक लेकिन है किसी काम का नहीं, इसलिए बोल देंगे अ पेपर टाइगर। तो a paper tiger that means a person और thing that appears threatening but it is ineffectual, यानी कि ऑप्शन नंबर ए, थ्री का ए हो जाएगा। फोर्थ नंबर का जो आंसर हो जाएगा penny wise and pound foolish, penny wise and pound foolish, as idiom speaks a lot. Penny wise यानी पेनी बहुत ही पैसे की होती है ना, बहुत ही सबसे सूक्ष्म इकाई यानी सबसे छोटी इकाई पेनी, और पाउंड बड़ा हो जाएगा, तो पेनी वाइज है लेकिन पाउंड को लेकर फुलिश है, यानी छोटी चीज़ तो बचाता है लेकिन बड़ी चीज़ को खर्च करता है, उसे बोलेंगे। तो ऑप्शन नंबर फोर का जो हो जाएगा आंसर वो क्या हो जाएगा, देखिए careful about small amount amounts but careless about large amounts, option number B ball, fourth का यानी चार नंबर का आंसर जो हो जाएगा वो बी बॉल हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में, pin back your ears, pin back your ears मतलब कि आप जो भी चीज़ सुनो ध्यान से सुनो, तो क्या हो जाएगा, to listen carefully to something, यानी ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा वो पाँच का ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। टर्न कोट मतलब जो होता है दल बदलू जिसे बोलते हो, जो आर्टिकल अनुसूची दस में, सॉरी है अनुसूची दस में है, टर्न, टर्न कोट दल बदल, तो उसे क्या बोलेंगे, भगोड़ा जिसे बोलते हो, टर्न कोट। तो टर्न कोट यानी कि कौन सा हो जाएगा, एक्स, एक्सपर्ट एट अल्टरिंग कोट्स नहीं, someone who deserts one group to join another, बिल्कुल बी बॉल हो जाएगा। सिक्स नंबर का आंसर जो हो जाएगा बी बॉल हो जाएगा। समन हु डिजर्ट्स, डिजर्ट्स मतलब त्याग देना, यहाँ पर एक डेजर्ट वो वाला डेजर्ट होता है रेगिस्तान वाला, वो अलग है।
Someone who deserts one group to to join another, उसे बोल देंगे टर्न कोट। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है से योर पीस, यानी अपनी बात को कह देना। अपनी बात को कह देना यानी आप क्या बोलोगे, अपने जो थॉट्स हैं उसे एक्सप्रेस कर देना। तो एक्सप्रेस योर ओपिनियन को क्या बोलेंगे, से योर पीस। बहुत ही आसान पेपर है, मुझे नहीं लगता है सीरियस का टफ पेपर है, टफ तो नहीं है। हाँ, भले ही क्वेश्चन आपको ना आ रहे हो, लेकिन आप थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं तो बेहतर आंसर कर लेते हैं। टॉप नॉच का मतलब क्या है? टॉप नॉच का मतलब जो भी चीज़ है बहुत ही हाईएस्ट क्वालिटी की है, अच्छी क्वालिटी की है, बेहतर क्वालिटी की, ए वन क्वालिटी की है। तो टॉप नॉच का मतलब हो जाएगा of highest possible quality. Question number nine का आंसर क्या हो जाएगा? अंडर द टेबल मतलब टेक ब्राइब, घूस लेना, उसे बोलेंगे अंडर द टेबल. तो under table, under the table का मतलब हो जाएगा क्या? Grease someone palm, grease someone's palm मतलब कि किसी की हथेली को, हथेली में ग्रीज लगाना मतलब क्या बोलते हैं, ग्रीज समोन्स पाम, उसे क्या बोलेंगे? टेक अंडर द टेबल, यानी कि take bribe under the table. तो क्या हो जाएगा आंसर इसका? मेकिंग और रिसीविंग पेमेंट्स सरप्टिसली, मतलब सरप्टिसली मतलब चुपके तरीके, चुपके से। तो नाइन नंबर का जो आंसर हो जाएगा डी डॉग हो जाएगा, under the table, option number D dog. Ten number का हो जाएगा at the drop of a hat, at the drop of a hat, इसका आंसर जो हो जाएगा suddenly and without much thought, option number B ball, ten का बी बॉल हो जाएगा। इलेवन नंबर का आंसर देखते हैं। इलेवन नंबर में आपको जो है ये जंबल का है, बहुत ही अच्छा है। इसके आंसर मैं बता देता हूँ आपको। An ideal situa-, sorry, an ideal citizen is one who establishes his standard in everything, यानी एस वन तो स्टार्ट होगा, और इसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा, एस से, ही लव्स हिज कंट्री, बिल्कुल एस से, तो S R Q P, S R Q P यानी ऑप्शन नंबर ए। बहुत ही आसान है, मैंने देखो मैंने कुछ सेकंड में ही आंसर बता दिया। ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा इलेवन का वो ए हो जाएगा, एस आर क्यू पी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। ट्वेल्व नंबर का जो क्वेश्चन हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका R S Q P, R S Q P. Twelve number में देख लीजिए फिर से एक बार, आंसर जो हो जाएगा वो हमारा आर एस क्यू पी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, ट्वेल्व का सी हो जाएगा। थर्टीन नंबर का आंसर क्या हो जाएगा, थर्टीन नंबर का हो जाएगा S Q P R, S Q P R यानी सी, तेरह का C, S Q P R. Fourteen number का आंसर क्या हो जाएगा, फोर्टीन नंबर का आंसर हो जाएगा P Q S R, P Q S R यानी चौदह का बी बॉल हो जाएगा, फोर्टीन का B ball, P Q S R. Fifteen number का क्वेश्चन क्या हो जाएगा answer, S Q R P. Fifteen number क्या हो जाएगा, S Q R P, S Q R P that is option number A, fifteen का ए। सिक्सटीन नंबर का आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटीन नंबर का आंसर हो जाएगा R S Q P, R S Q P R S Q P किसमें है? डी डॉग में है। सिक्सटीन का डी, सोलह का डी, सत्रह का क्या आंसर हो जाएगा? अगर आप चाहेंगे तो मैं इसे टिक करके भी आपको पीडीएफ के फॉर्म में अपने TELEGRAM CHANNEL पे बता दूंगा और वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा टिक करके वहाँ पर। तो सेवनटीन का आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा P R Q S, P R Q S, P R Q S किसमें है? डी डॉग में है, ऑप्शन नंबर डी, सेवनटीन का डी डॉग हो जाएगा। अगर आपके अकॉर्डिंग कुछ और आंसर लग रहे हैं तो ज़रूर मुझे बताइएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन का आंसर क्या हो जाएगा? एटीन का answer S R Q P, S R Q P यानी option number C, S R Q P, option number C eighteen का आंसर हो जाएगा। नाइनटीन नंबर का आंसर क्या हो जाएगा? S R Q P, S R Q P again हो जाएगा नाइनटीन नंबर का answer S R Q P यानी सी, सी ऑप्शन। ट्वेंटी नंबर का आंसर क्या हो जाएगा? ट्वेंटी नंबर का आंसर जो हो जाएगा वो P S Q R, P S Q R यानी ऑप्शन नंबर बी बॉल। तो हमने जम्बल्ड देख लिया, अब हमें एंटोनिम देखना है। एंटोनिम पर्टिकुलर मीन्स विशेष होता है तो वेग मीन्स अस्पष्ट, यानी एंटोनिम पर्टिकुलर का एंटोनिम क्या हो जाएगा? बी बॉल, वेग। ट्वेंटी वन का क्या हो जाएगा? वेग। ट्वेंटी सेकेंड का क्या हो जाएगा? पाउंची। पाउंची मीन्स होता है बहुत ही मोटा, अगर उसका एंटोनिम देखना है तो स्लिम हो जाएगा। बाकी स्टाउट, प्लम्प, फैट इसके सिनोनिम हो जाएंगे। तो एंटोनिम बताना है, स्लिम हो जाएगा, स्लिम मीन्स पतला दुबला इंसान। ट्वेंटी थर्ड का क्या हो जाएगा? ओरिजिनेट्स मीन्स होता है बहुत ही उत्पन्न होना, पैदा होना, मतलब कोई चीज़, किसी चीज़ का ओरिजिनेशन। तो कल्मिनेट्स का मतलब होता है समापन, culminates. Option number B ball is going to be your answer twenty third का, ट्वेंटी थर्ड का बी बॉल हो जाएगा। चौबीस का हिलेरियस मतलब बहुत ही मजाकिया, तो सीरियस बहुत ही गंभीर, चौबीस का बी बॉल। पच्चीस में कह रहा है पेंडामोनियम मतलब बहुत ही हो हल्लड़, शोर शराबा, हो क्या बोलते हैं, हुल्ला बुल्लो हो जाएगा, अब रौर हो जाएगा, एक्लोड अकोलेड हो जाएगा, यानी पीस इसका एंटोनिम हो जाएगा। पेंडामोनियम का एंटोनिम पीस हो जाएगा, शांति। ट्वेंटी सिक्स का क्या हो जाएगा? डिटेन मतलब रोक के रखना, तो रिलीज मतलब जाने देना, यानी ऑप्शन नंबर बी बॉल हो जाएगा छब्बीस का। सत्ताईस में डिस्पेयर मीन्स निराशा होती है, निराशा का एंटोनिम क्या हो जाएगा? इलेशन, बहुत ही खुशी, ऑप्शन नंबर डी डॉग हो जाएगा। एक्यूज्ड मीन्स दोषी, दोषी मतलब दोषित, दोष साबित करना या दोषी बनाना उसे बोलेंगे किसी को, तो क्या हो जाएगा? विंडिकेटेड मतलब क्या? निर्दोष ठहराना। तो ऑप्शन नंबर ए ट्वेंटी एट का ए हो जाएगा। बहुत ही आसान हो गया भाई। अगर आपने पिछले प्रीवियस ईयर पेपर देखे हैं और अच्छे से उनका एनालाइज किया है और अच्छे से उनको सॉल्व किया है तो ज़रूर आप अच्छा सा कर, स्कोर कर पाएंगे। मेरे जो स्टूडेंट्स हैं काफ़ी अच्छा स्कोर इसमें किए हैं इस पेपर में। ट्वेंटी नाइन नंबर का क्वेश्चन है बोस्ट। बोस्ट मीन्स होता है डींगे हाँकना। डींगे हाँकना बहुत ही बढ़ा चढ़ा कर बोलना, तो डेप्रिकेट मतलब बहुत ही कम कर देना, किसी चीज़ को काट छाट कर देना, कम कर देना हो जाएगा। तीस नंबर का इसेंट एनेसेंट्रिक, एनेसेंट्रिक मतलब क्या हो जाएगा? बहुत ही कहते नहीं, ही डिलीवर्ड एन एसेंट्रिक स्पीच, बहुत ही सकेंद्रीय, बहुत ही सूक्ष्म, तो बिल्कुल ना, बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। थर्टी का सी हो जाएगा मेरे हिसाब से, थर्टी सी नॉर्मल होना चाहिए। थर्टी फर्स्ट का हमें क्या देखना है?
अंडरलाइंड यानी कि हमें बताना है पार्ट्स ऑफ स्पीच। देखो पार्ट्स ऑफ स्पीच आ गया, पार्ट्स ऑफ स्पीच हमें बताना है कि कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच इसमें क्या है, या कौन सा वर्ड जिस, जिस वर्ड के नीचे अंडरलाइन किया गया वो कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, ये बताना है। They wandered around aimlessly, they wandered where, where का आंसर दे रहा है अराउंड, अराउंड अगर वेयर का आंसर दे रहा है तो एडवर्ब ऑफ प्लेस होना चाहिए। अगर एडवर्ब ऑफ प्लेस होना चाहिए तो एडवर्ब होना चाहिए। वर्ब एडजेक्टिव, एडजेक्टिव तो होना से ना, एडजेक्टिव नहीं है, वर्ब भी नहीं है, नाउन तो है ही नहीं। एमलेसली और अराउंड एडवर्ब होना चाहिए, एडवर्ब ऑफ प्लेस होना चाहिए। तो एडवर्ब नहीं है तो एडजेक्टिव भी नहीं है। इंटेंसीफायर, इंटेंसीफायर वो वर्ड, वर्ड होते हैं जो आपके मूड को रिप्रेजेंट करते हैं। जरूरी नहीं कि वो सेंटेंस का कोई अहम हिस्सा हो। अगर आप सेंटेंस को उस पार्ट को हटा भी सकते हैं, इंटेंसीफायर, इंटेंसीफायर वर्ड को आप हटा भी सकते हैं तो सेंटेंस में कोर मीनिंग में कोई डिफरेंस नहीं आएगा। हालांकि अगर इसका आयोग कोई और ऑप्शन नहीं दे रखा है तो इंटेंसीफायर ही देगा वो, क्योंकि इंटेंसीफायर वो कहीं ना कहीं एडवर्ब ही होते हैं। हालांकि यहाँ पर बेहतर ऑप्शन जो है वो एडवर्ब ऑफ प्लेस यानी एडवर्ब होना चाहिए था, लेकिन नहीं है तो आप 31 के सी के साथ जाएंगे इंटेंसीफायर, क्योंकि इंटेंसीफायर भी होते हैं, काइंड ऑफ एडवर्ब्स ही होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी आप देखिएगा। बाकी आयोग क्या आंसर देता है, हाँ वर्ब एडजेक्टिव नाउन तो किसी हाल में है ही नहीं, इंटेंसीफायर ही देगा वो, या तो फिर एडवर्ब होना चाहिए था यहाँ पर। 32 का देखते हैं, he went away, he went away वो चला गया, दे हैड लेफ्ट जब वो गए थे, यानी ये दो सेंटेंस हो, दो क्लॉज को जोड़ने का काम कर रहा है, दो क्लॉज को जोड़ने का काम करेगा तो कंजंक्शन हो जाएगा। आफ्टर यहाँ पर क्या है, कंजंक्शन है, तो 32 का डी डॉग हो जाएगा conjunction. Extremely new, extremely new, अगर एक्सट्रीमली न्यू, न्यू तक अंडरलाइन किया गया है तो एक्सट्रीम, एक्सट्रीमली न्यू, न्यू कैसी है, एडजेक्टिव क्लॉज हो जाएगी, सॉरी एडजेक्टिव फ्रेज हो जाएगी। तो यहाँ पर ये एडजेक्टिव फ्रेज है एक्सट्रीमली न्यू, तो एडजेक्टिव है हमारा यहाँ पर। 33 का सी होना चाहिए। 34 का क्या हो जाएगा, you are paying less attention, you are paying attention, attention कैसा, लेस, यानी कि नाउन को क्वालिफाई कर रहा है। अगर वो जो वर्ड नाउन को क्वालिफाई करे वो एडजेक्टिव हो जाते हैं, तो option number B ball adjective हो जाएगा, यानी लेस एक एडजेक्टिव है। 34 का बी बॉल हो जाएगा। 35 में कह रहा है वाई, फिर कॉमा दे रखा है, is it really Sujata on the phone, मतलब एक ना एक, एक अचंभित वाली बात की जा रही है ना, एक इंटरजेक्शन की बात की जा रही है, सडन फीलिंग एक्सप्रेसिंग वर्ड जिसे बोलते हो। तो वाई यहाँ पर क्या है, एक इंटरजेक्शन है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर एडवर्ब नहीं है, इंटेंसीफायर नहीं है, नाउन नहीं है, एडजेक्टिव नहीं है, इंटरजेक्शन है। क्यों? क्योंकि कॉमा लगा है, ध्यान रखिएगा, ध्यान से देखिएगा, वाई के बाद कॉमा लगा है। Why is it really Sujata on the phone, तो वाई क्या हो जाएगा यहाँ पर, इंटरजेक्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 36 देखते हैं। 36 में कह रहा है sit down and rest a while, a while यानी कि कुछ समय के लिए, वाइल जो है वो नाउन भी बनते हैं और हमारे कंजंक्शन ऑफ मतलब कंजंक्शन भी बनते हैं। तो sit down and rest a while, a article दे रखा है, वाइल लगा है, तो यहाँ पर जाहिर सी बात है नाउन है, बड़ा आसान तरीका है। तो 36 का डी डॉग हो जाएगा। Rakesh is too old, old कितना, टू ओल्ड, बहुत ज़्यादा, यानी कि ओल्ड को क्वालिफाई कर रहा है, ओल्ड क्वालिफाई यानी ओल्ड एडजेक्टिव, एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर रहा है तो एडवर्ब होगी। तो ये क्या हो जाएगा, टू एडवर्ब है, एडवर्ब है यानी ऑप्शन नंबर ए, 37 का ए एडवर्ब हो जाएगा। 38 में क्या कह रहा है कि For the next graduate sorry for the next generation of interior architects and design graduates work opportunities are immense. कैसे, क्या चीज़ बहुत ज़्यादा है? वर्क अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। Work opportunities are immense. What are, what is immense या what are immense? Work opportunities. तो क्या अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर क्या है? नाउन है, बिल्कुल आसान है। थर्टी एट का नाउन हो जाएगा। थर्टी नाइन में कह रहा है life is a solo fight. Fight noun है, नाउन को क्वालिफाई करने वाला वर्ड एडजेक्टिव हो जाता है, तो सोलो क्या हो जाएगा यहाँ पर? एडजेक्टिव हो जाएगा। फोर्टी में द कैट लव्स कंफर्ट, सबसे आसान यही है। द यहाँ पर क्या है? डेफिनेट आर्टिकल है, option number B ball. Forty one में देखते हैं, फोर्टी वन में हमारा फिर है फिल इन द ब्लैंक्स है, काफ़ी अच्छा सेंटेंस है, काफ़ी अच्छा तरीका भी है इसको। देखते हैं क्या लिखा है। द पॉलीथीन बैग्स, अब देखो बैग्स यहाँ पर प्लूरल है तो प्लूरल ही होगा, अब इज़ तो नहीं होगा, बाकी वर इसलिए नहीं होगा क्योंकि मैंने पूरा मैसेज पढ़ रखा है उसमें ये प्रेजेंट की बात कर रहा है। तो द पॉलीथीन बैग्स, अब यहाँ पर become non biodegradable, that is the meaning, meaning नहीं दे रहा है, यहाँ पर क्या हो जाएगा? The polythene bags are non biodegradable. बिल्कुल ये इनके बारे में बात की जा रही है कि जो पॉलीथीन बैग्स होते हैं वो क्या होते हैं? नॉन बायोडिग्रेडेबल डिग्रेडेबल होते हैं। दैट इज़ मतलब क्या? They can not be decomposed, उनको डिकम्पोज नहीं किया जा सकता है। बाई, बिल्कुल फोर्टी वन में आर हो जाएगा यानी ए हो जाएगा। फोर्टी टू में बाई हो जाएगा, by micro organism into manure. अब यहाँ पर डिकम्पोज्ड इनटू मत लगा दीजिएगा, यानी सी ऑप्शन, बहुत से बच्चे सी यहाँ पर गलती कर दिए हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? फोर्टी टू में बी बॉल, ए सॉरी ए हो जाएगा, by, by be decomposed by micro organism into manure. Manure में तो ना गोबर की खाद टाइप वाला। They remain as they are, यानी ऑप्शन नंबर फोर्टी थर्ड का A, they remain as they are even after years, सालों बाद। Animals that started eating waste food, वो एनिमल्स जो स्टार्ट कर देते हैं खाना, ये वेस्टिंग फूड को फोर्टी फोर में, तो फोर्टी फोर का आंसर क्या हो जाएगा? बिसाइड्स नहीं, बिसाइड्स नहीं हो जाएगा, के साथ साथ नहीं, बिसाइड यहाँ पर के बाय द साइड थ्रू नहीं, अलोंग, अलोंग हो जाएगा, अलोंग विथ ना, अलोंग विथ अब बन जाएगा। तो eating waste food along with, यानी ऑप्शन नंबर डी फोर्टी फोर का डी डॉग हो जाएगा, along with these polythene bags ultimately अंततः स्टार्टेड डाइंग, मरना शुरू हो कर देते हैं, मरना शुरू हो जाते हैं। फोर्टी फाइव में आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? अंततः स्टार्टिंग डाइंग बिकॉज, रीज़न क्या है? Because their internal system was getting blocked. इसका रीज़न क्या था? मरने का रीज़न क्या था? मरने का रीज़न यही था कि their internal system was getting blocked, उनके जो इंटरनल सिस्टम थे वो ब्लॉक हो गए थे, वह स्टार्ट होना शुरू हो गए थे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा?
Because हो जाएगा, because conjunction of reason बताना, तो because यानी 45 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। 46 में कह रहा है कि the government had not alternate, sorry the government had no alternative, had यानी पास्ट की बात कर रहा है, the government had no alternative but to, but to होना चाहिए यहाँ पर, बी बॉल, 46 का बी बॉल होना चाहिए। 47 में कह रहा है कि but to ban these polythene bags, it is duty of the government, it is the duty of the government, यानी कि 47 का सी हो जाएगा, it is the duty of government, of the government to look into the matter, into this matter. However यद्यपि it is also the duty of, देखो द ड्यूटी ऑफ यहाँ पे दे रखा है, it is also the duty of each individual to, अब देखो यहाँ पर एक बेहतर ऑप्शन है, गेट इट नहीं होगा, डू इट नहीं होगा, कन्वीन इट नहीं होगा, see it, see to it, यानी कि ये हर इंडि-, हर किसी इंडिविजुअल की भी ड्यूटी है कि उस चीज़, इस मुद्दे पर गौर करे, ध्यान से देखे इस मुद्दे को। सी टू इट मतलब है ना गौर करना, तो सी टू इट, तो ऑप्शन नंबर 48 का डी डॉग हो जाएगा। दैट वी, दैट वी, अब देखो दैट वी यहाँ पर क्या हो जाएगा, 49 का जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, that we are not, did not, were not, aren't not, मतलब क्या हो जाएगा, आरंट हो जाएगा, डोंट हो जाएगा। बिल्कुल यहाँ पर बात की जा रही है that we don't use polythene bags, कि हम पॉलीथीन बैग्स यूज ना करें। By using these we will not only harm the environment but ourselves as well. Thus इसलिए say no to plastic bags and contribute, contribute preposition takes, कौन सा प्रपोजिशन लेता है, टू, तो contribute to the society, contribute to society. So 49 का क्या हो जाएगा, डोंट हो जाएगा सी, और 50 का आंसर क्या हो जाएगा, बी बॉल टू। आगे बढ़ते हैं 51 में देखते हैं, इसमें क्या करना है हमें, फिल इन द ब्लैंक्स देखना है विथ करेक्ट प्रपोजिशन के साथ या डिटर्मिनर के साथ, जो भी लगे यहाँ पर। तो 51 का मैं आंसर बता देता रहूँ, he succeeded by dint of, by dint of मतलब कि बाई मीन्स ऑफ के द्वारा, तो बाई डिंट ऑफ यहाँ पर हो जाएगा ए हो जाएगा, 51 का ए हो जाएगा। 52 का आंसर मैं बताना, due, due to his illness he could not finish the work on time हो जाएगा, किसी समय पर काम कर लेना ऑन टाइम, समय रहते काम, समय से पहले काम कर लेना इन टाइम, समय के अंदर काम करना विद इन टाइम, तो ऑन टाइम हो जाएगा। और एग्जैक्ट टाइम पर काम करना तो एट द टाइम, ठीक है। तो 52 का क्या हो जाएगा, on time, work on time. 53 क्या कह रहा है, there is no meaning in what you say, आपने जो कहा उनमें कोई, उसको में कोई मतलब नहीं है, तो आपने यहाँ पर इन लगाना, यहाँ पर हालाँकि अगर कोई प्रीपोजिशन ऑफ होता तो वो भी चल जाता, लेकिन तब इन नहीं होता, दोनों लग जाते थे उस केस में। तो there is no meaning in what you say, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मेरे हिसाब से, 53 का इन हो जाएगा। 54 का क्या हो जाएगा, these are good rules to live by, क्योंकि अब बाकी अगर हम यहाँ पर कोई और प्रीपोजिशन लगाएँगे, अगर मैं विद रखूँगा तो लिविंग होना चाहिए था, टू रखने से बात बन जाएगी, इन रखूँगा तभी लिविंग, लिविंग होना चाहिए था, ऑन रखते तभी लिविंग होना चाहिए था, जो कि है नहीं। तो यहाँ पर बेहतर आसान है, 54 का क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा।
फिफ्टी फाइव का क्या हो जाएगा? He is the man I have been looking for, ये वही आदमी है जिसकी मैं तलाश कर रहा हूँ। तो लुकिंग फॉर मीन्स होता है सर्च करना, लुक फॉर, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पचपन का बी हो जाएगा। फिफ्टी सिक्स का डोंट लॉइटर, लॉइटर मीन्स घूमना, around the street, around the street यहाँ पर क्या हो जाएगा? एडवर्ब ऑफ प्लेस, यानी option number B ball, fifty six का बी हो जाएगा। फिफ्टी सेवन में देखते हैं, फिफ्टी सेवन में कह रहा है कि सिट here, यहाँ पर बैठो, बिसाइड मी मेरे बगल, beside means by the next, by the side यानी बाय द नेक्स्ट, जो बोलते हैं ना नेक्स्ट टू, तो बिसाइड मीन्स होता है के बगल, तो option number B ball, sit here beside me. By me नहीं होगा, इन मी नहीं होगा, ऑन मी नहीं होगा, क्योंकि लॉजिकल है, बिसाइड मी यानी मेरे बगल। बिसाइड यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, बिसाइड मीन्स होता है यहाँ पर नेक्स्ट टू, और एक यस वाला बिसाइड्स होता है उसका मतलब होता है इन एडिशन टू, तो यहाँ पर बिसाइड का मतलब ये प्रपोजिशन है, ध्यान रखिएगा, बिसाइड प्रपोजिशन है और इसका मतलब होता है नेक्स्ट टू यानी मेरे बगल, तो बगल में किसी के, तो सिट here beside मी यानी मेरे बगल में बैठो। We must not shy away from, shy away from मतलब परहेज करना, तो साई अवे फ्रॉम एक क्या हो जाएगा, फ्रेज हो जाएगी shy away from, option number C हो जाएगा फिफ्टी एट का C. Civil society and media have a major role in making the coalition work for the people, बिल्कुल हो जाएगा। विद द पीपल थोड़ा ना करेंगे, कोएलिशन फिर ना कोएलिशन वर्ड दे रखा है, तो कोएलिशन कोएलिशन वर्क किसके साथ, किसके लिए, for the people, option number A हो जाएगा फिफ्टी नाइन का। कुछ लोगों ने यहाँ पर गलती कर दिया कि विद होना चाहिए, गलत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा फॉर। सिक्सटी का ध्यान दीजिए, ही ट्रेवल्ड, अब देखो ही ट्रेवल्ड यहाँ पर क्या हो जाएगा, बाई अगर हम लगाते तब, जब यहाँ पर हम ये समझ दिखाते कि ये जो कार है ये मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, लेकिन ये मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन नहीं, किसी पर्टिकुलर कार की बात की जा रही है, तो वहाँ पर हम इन लगाएंगे। दूसरा यहाँ पर हमने दिखाया भी है, बताते भी है कि जब पोजीशन लग जाता है तो वहाँ पर वो डेफिनेट हो जाती है, इन लगाएंगे। तो he travelled in his, in mister Josh, mister Joshi's car, option number C हो जाएगा। थोड़ा सा ढंग से समझिएगा, अगर आप कहेंगे तो मैं इसका कंप्लीट सोल्यूशन भी दे दूंगा, डिटेल में सोल्यूशन दे दूंगा, एक एक एग्जाम्पल बता बता के। He travelled in mister Joshi's car यानी सिक्सटी का सी हो जाएगा मेरे अकॉर्डिंग। सिक्सटी वन का आंसर देखते हैं। सिक्सटी वन में कह रहा है कि fill in the blanks, honesty is, देखो अब इज़ है यहाँ पर, तो अब आप इज़ के बाद तो वर्ब की I N G form आएगी या थर्ड फॉर्म आएगी, तो रोट भी नहीं आएगा, राइटिंग यहाँ पर, अच्छा ऑनेस्टी खुद तो लिख नहीं रही है, ऑनेस्टी को लिखा जाएगा तो ये तो गलत हो जाएगा, राइट्स भी नहीं होगा, तो यहाँ पर एक ही ऑप्शन हमारे पास क्या है, रिटर्न, यानी एक सिक्सटी वन का बी बॉल हो जाएगा, written, honesty is written on his face, ईमानदारी उसके चेहरे पे झलकती है, उसके चेहरे पे लिखी हुई है बोलते ना, तो honesty is written on his face, और सिक्सटी वन का बी बॉल हो जाएगा। सिक्सटी टू ही लिव्स, अब देखो he lives off his pen हो जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर डी डॉग, यानी सिक्सटी टू का जो डी हो जाएगा वो आंसर यहाँ पर सही है, लिव ऑफ फ्रेज है ये, ध्यान रखिएगा, live by, live with, live on, live off क्या होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन जो हो जाएगा वो सी लिव, लिव्स ऑफ हो जाएगा, he lives off his pen.
O double F sixty two D का। सिक्सटी थ्री का आंसर क्या हो जाएगा? मच वाटर हैज़ रन, अब देखो यहाँ पर अंडर हो जाएगा, ज़ाहिर सी बात है, अगर ओवर होता तो भी लग जाता, लेकिन अंडर है तो अंडर अंडर यहाँ पर आंसर सी, यानी much much water has run under the bridge since then, तब से। तो सिक्सटी थर्ड का जो आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। सिक्सटी फोर का कह रहा है the gun gun went off, go off मतलब क्या हो जाना, एक्सप्लोड हो जाना, गो ऑफ का मतलब होता है एक्सप्लोड आना, तो गो वेंट गॉन यानी द गन वेंट ऑफ यानी बी बॉल। फिर सिक्सटी फोर का बी बॉल हो जाएगा। सिक्सटी फाइव का दे फॉट, अब देखो ये बड़ा अच्छा सेंटेंस है, they fought dash the last man in the army, उन्होंने अंत तक लड़ा, अंत तक लड़ा, they fought to the last man, वो उन्होंने अंत मतलब जो सबसे आखिरी आदमी था उससे भी लड़े, तो किसी आर्मी की जैसे मैं बात करें तो इस टाइप से, तो they fought to the last man in the army. With the last man नहीं होगा, विद द लास्ट मैन मतलब कि वो आखिरी आदमी थे उसी से लड़े, नहीं, टू द लास्ट मतलब वो अंत तक लड़े और आखिरी आदमी तक लड़े, तो they fought to the last man in the army यानी सिक्सटी फाइव का डी डॉग हो जाएगा। मैच करिएगा अपने आंसर्स और फिर कमेंट में बताइएगा कितने सही हुए हैं आपके। कीप हिम, कीप हिम, अब देखो keep him at an arm's length, या ये तो आपका ईडियम है, कई बार पूछा गया है, keep him at arm's length मतलब कितने कि दूरी बना के रखना, maintain distance. So option number sixty six का ए हो जाएगा। He succeeded, he succeeded in the long run, in the long run मतलब कि अंततः, फाइनली वो सक्सीड, वो सफल हो गया था। He succeeded in the long run, option number C हो जाएगा सिक्सटी सेवन का। सिक्सटी एट का कह रहा है हैव यू एवर ट्राइड, क्या आपने कभी ट्राइड किया है, कोशिश की है। क्लिम्बिंग और कोकोनट ट्री, क्लिम्बिंग हो जाएगा, टू क्लिम्बिंग नहीं होगा, गोइंग ऑन गोइंग अप नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सिक्सटी एट का क्लिम्बिंग। उसे क्लाइंबिंग भी बोलते हैं कुछ लोग, तो क्लाइंबिंग सही से प्रोनाउंसिएट, प्रोनाउंसिएशन सही से क्लाइंबिंग ही होगा, ऑप्शन नंबर ए। सिक्सटी नाइन का कह रहा है he is a man of means, he is a man of means, समझिएगा, यानी मीन्स यहाँ पर क्या हो जाएगा, बहुत ही ना सुख समृद्धि वाला, he is a man of means, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सिक्सटी नाइन का सी हो जाएगा। सेवेंटी कह रहा है ही डिसलाइक्स, अब देखो ही डिसलाइक्स, डिसलाइक्स के बाद हैव टू तो नहीं बनेगा, हैविंग टू बन जाएगा, यानी कि बी बॉल हो जाएगा, having to punish his friends, he dislikes having to punish his friends, यानी ऑप्शन नंबर बी बॉल हो जाएगा सेवेंटी का। सेवेंटी का क्या आंसर हो जाएगा, हैविंग टू, यानी बी बॉल। सेवेंटी वन का आंसर देख लेते हैं। सिनोनिम बताने हमें, ड्राउंड का मतलब होता है डूब जाना, तो सबमर्ज्ड हो जाएगा, यानी सेवेंटी वन का सी हो जाएगा। सेवेंटी टू कह रहा है autumn is rather a dry season, dry मतलब सूखा, तो क्या हो जाएगा एरिड, एरिड एरिड मीन्स होता है सूखा, यानी सेवेंटी टू का ए हो जाएगा। सेवेंटी थर्ड का आर डिफरेंसेज, डिफरेंसेज मतलब मतभेद, डिसएग्रीमेंट्स, डिसएग्रीमेंट्स यानी डिफरेंसेस का सिनोनिम क्या हो जाएगा, डिसएग्रीमेंट्स, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है, सेवेंटी थर्ड का सी। सेवेंटी फोर में कह रहा है कि the big tree hindered, hindered means होता है छुपाना, रोक के रखना किसी चीज़ को, या इम्पीडेड मतलब बाधा डालना, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। हिंडर्ड का ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए, इम्पीडेड। सेवेंटी फोर।
सेवेंटी फाइव का आंसर कह रहा है कि द कॉम्प्लेक्सिटी, कॉम्प्लेक्सिटी मतलब कि जटिलता, जटिलता अगर है तो फिर क्या हो जाएगा, इंट्रिकेसी, इंट्रिकेसी मीन्स होता है जटिलता। ऑप्शन नंबर बी, 75 का बी बॉल हो जाएगा। 76 में कह रहा है कि ही ड्रैंक एक्सेसिव मतलब बहुत से ज़्यादा, इनऑर्डिनेट यानी बी बॉल हो जाएगा। 76 का बी बॉल इनऑर्डिनेट हो जाएगा। बहुत ही आसान पेपर है, टफ तो नहीं है। अगर आपके कॉन्सेप्ट और आपने थोड़ा सा मेहनत किया है तो बिल्कुल आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे। कॉम्प्लेक्सिटी इंट्रिकेसी हो जाएगा, है ना, एक्सेसिव इनऑर्डिनेट हो जाएगा। इनिशिएट जानते हो ना, इनिशिएटेड मतलब स्टार्ट करना, तो क्या हो जाएगा उसका सिनोनिम बिगेन हो जाएगा बिल्कुल। सेकेंड फॉर्म इनिशिएटेड है तो बिगेन यहाँ पर सेकेंड फॉर्म है। शी लुक्ड, uh, पेल, पेल मतलब बहुत ही पीला देखना, कमज़ोर देखना, तो क्या हो जाएगा, स्वेलो हो जाएगा, सेलो, सेलो है ना, ऑप्शन नंबर ए सेलो हो जाएगा। 78 का सेलो। 79 में कह रहा है ओवर रूल, ओवर रूल मतलब कि वीटो, तो ओवर रूल कर दिया आपने। कभी जजों को देखो आप वहाँ पर एक्शन में, तो वहाँ पर ओवर रूल बोलते हैं, ओवर रूल यानी वीटो हो जाएगा, यानी इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा, ओवर रूल का वीटो हो जाएगा। 79 का बी बॉल से। 80 का his behaviour shocked me, shocked me मतलब कि अचंभित कर दिया, अचंभित अपैल्ड कर दिया, ए यानी कि 80 का सी हो जाएगा। 81 में देख लेते हैं, स्पॉटिंग दे रहा है, इसमें थोड़ा थोड़ा आपको बताना है, बता भी देंगे। Everything is going well, we didn't have any problem. Everything is going well main clause है और सॉरी मेन क्लॉज है, और ये कह रहा है कि सब कुछ अच्छा चल रहा है। वी डिडंट हैव पास्ट की बात नहीं करेगा, प्रेजेंट की बात कर रहा है, तो प्रेजेंट होना चाहिए था यहाँ पर। ऑप्शन नंबर बी बॉल में we don't have any problem, didn't have की जगह पर क्या होना चाहिए था, don't have any problem. 81 में बी बॉल में एरर है, we don't have any problem. Lavanya has not gone to work yesterday, yesterday past time बात कर रहा है, पास्ट की टाइम बात कर रहा है, यानी कि जो हमारा टाइम है वो पास्ट की बात कर रहा है, तो यहाँ पर हैज़ नॉट ना होकर क्या होना चाहिए था, did not go, Lavanya did didn't go, यानी ए पार्ट में एरर है। 82 के ए पार्ट में। 83 में look the boy over there wears the same sweater as you. अब इस सेंटेंस बड़ा अच्छा सेंटेंस है, ये एक पर्टिकुलर खास पॉइंट की बात कर रहा है। जब किसी पर्टिकुलर किसी खास पॉइंट के लिए बात की जाए और शॉर्ट टाइम के लिए बात की जाए तो वो एक्शन हमारा कंटिन्यूस टेंस में होता है। देखो उस लड़के की तरफ देखो जो लड़का क्या भैया wearing the same sweater, sweater तो क्या हो जाएगा, look the boy over there was wearing the same, same sweater as you, या फिर is wearing the same sweater as you, जैसे आप पहन रखे हो उस लड़के की बात कर रहा है, किसी खास पर्टिकुलर टाइम की बात की जा रहा है। तो यहाँ पर एटी थर्ड में जो आंसर हो जाएगा वो वॉज वेयरिंग या इज़ वेयरिंग कराओ कुछ भी, यहाँ पर वेयर्स नहीं होगा, क्योंकि वेयर्स करने से हम ये बता रहे हैं कि वो लड़के की हैबिट की बात की जा रही है। जो जनरल प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होते हैं वो किसी एक्शन या किसी हैबिट को रिप्रेजेंट करते हैं, तो ऐसा इस सेंटेंस में नहीं है। मीनिंग समझिएगा सेंटेंस को, अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है, अगर आपने ढंग से इंग्लिश पढ़ी है तो फिर आप इंग्लिश को कर पाएंगे, इनको इन एरर को कर पाएंगे। अगर आपने रूल रट रखा है तो नहीं कर पाएंगे। Look the boy over there wears the same sweater नहीं होगा, क्या हो जाएगा, वॉज वेयरिंग या is wearing the same sweater, ये हो जाएगा। <clears throat> Option number B ball, eighty third का बी बॉल में एरर है। 84 में कह रहा है it begins to turn dark, shall I switch on the light.
अब देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन जो डिमांड की जा रही है, आपसे रिक्वेस्ट की जा रही है, वो परमिशन लिया जा रहा है, वो ये कह रहा है कि shall I switch on the light, यानी लाइट को स्विच ऑन करने की ज़रूरत कब पड़ेगी, जब अंधियारा हो जाएगा। तो यहाँ पर इट बिगिंस नहीं होगा, यहाँ पर क्या होना चाहिए था, इट इज़ बिगिनिंग या फिर इट हैज़ बिगन, दोनों में से एक होना चाहिए था। तो 84 में क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। बहुत ही अच्छी एरर से, अगर आपने थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो कर पाएंगे। इट बिगिंस ना होकर क्या हो जाएगा, इट इज़ बिगिनिंग या फिर it has begun to turn dark, shall I switch on the lights. तो यहाँ पर मेरे हिसाब से इट इज़ बिगिनिंग होना चाहिए, it is beginning, option number A, 84 में ए हो जाएगा। अभी आयोग की आंसर की नहीं आई है, ये हम लोगों के आंसर्स हैं, ये हमारे आंसर्स हैं और इसे मैच करिएगा, अपने आंसर मैच करिएगा। 85 के हैं रमन एंड मिताली, बात की जा रही है रमन एंड मिताली की बात की जा रही है, रमन एंड मिताली दो लोग हैं तो प्लूरल हो जाएगा। Have been married, have been married है क्या फॉर ट्वेंटी ईयर्स, यानी 20 सालों से वो मैरिड हैं, तो क्या हो जाएगा अमन मिताली, यानी सेंटेंस में कोई एरर नहीं है। 85 सेंटेंस में कोई एरर नहीं है, पार्सिंग कर देता हूँ। रमन एंड मिताली सब्जेक्ट हो गए, हैव हेल्पिंग और बीन मेन वर्ब, मैरिड यहाँ पर क्या है, मैरिड यहाँ पर जो है वो आपका पास्ट, पास्ट पार्टिसिपल है, समझिएगा पास्ट पार्टिसिपल है यहाँ पर married. Raman and Mitali have been married for twenty years. तो यहाँ पर जो एरर है इसमें कोई पार्ट में एरर नहीं, कोई भी एरर नहीं है इस पार्ट में, इस सेंटेंस में, यानी 85 में नो एरर है, डी डॉग। 86 में कह रहा है I have played basketball for the past three hours. Past three hours यानी कि टाइम की बात की जा रही है, टाइम बीत भी गया और अभी चल भी रहा है, तो टाइम बीत भी गया और अभी चल भी रहा है, तो क्या हो जाएगा हमारा कंटिन्यूस टेंस होना चाहिए और परफेक्ट भी होना चाहिए, तो परफेक्ट कंटिन्यूस होना चाहिए। आई हैव प्लेड ना होकर क्या हो जाएगा, I have been playing, I have been playing, option number A होना है, एरर होनी चाहिए। 86 में ए में एरर होगी, I have been playing. 87 में कह रहा है कि Jamila had a book in front of her but she didn't read it. अब देखो मेरे पास बुक है लेकिन मैं पढ़ नहीं रहा था, यही मैं कहना चाह रहा हूँ। तो जमीला हैड अ बुक, उसके पास बुक थी, इन फ्रंट ऑफ हर, उसके सामने, but she did not read it, वो पढ़ती नहीं थी ना, वो पढ़ नहीं रही थी। वो उस पर्टिकुलर टाइम के एक्शन को या उस पर्टिकुलर मोमेंट पर दर्शाना हो, किसी एक्शन को, किसी एक्शन को किसी खास पर्टिकुलर मोमेंट पर दर्शाना हो, उसके पहले ना कि उसके बाद के, तो फिर आप हमेशा कंटिन्यूस फॉर्म में रखा करो, जैसे मैं पहले भी बताया हूँ। तो क्या हो जाएगा, जमीला हैड, हाँ Jamila had a book, book Jamila के पास थी, उनके पास सामने थी, लेकिन वो पढ़ नहीं रही थी, उस पॉइंट ऑफ पॉइंट टाइम पर वो पढ़ नहीं रही थी। तो क्या हो जाएगा, but she was not reading it, she was not reading it. 87 क्या, क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, सी पार्ट में एरर है। 88 में कह रहा है कि when she heard the news, जब उसने न्यूज़ सुनी, she hasn't been very pleased. अब पास्ट की बात की जा रही है, यहाँ पर एक्शन अगर टाइम पास्ट का है तो एक्शन भी पास्ट में होगा, एक्शन अगर पास्ट में है तो वर्ब भी पास्ट में होनी चाहिए। When she heard the news she was not very please, she was not हो जाना चाहिए था यहाँ पर।
She was not, she hasn't been ना होकर सी यहाँ पर क्या हो जाएगा, she was not very pleased. वो बहुत ज़्यादा खुश तो नहीं थी जब उसने न्यूज़ सुना, तो हैज़ नॉट बीन ना होकर यहाँ पर यानी 88 में बी बॉल हो जाएगा, वह आसान है। 89 में कह रहा है कि where are you coming from, तुम कहाँ से आ रहे हो। आर यू एन अमेरिकन, क्या तुम अमेरिकन हो। आर यू एन अमेरिकन तुम कब किसी से पूछोगे, किसी से तब पूछोगे जब वो इंसान आ चुका होगा या कहीं से आ रहा होगा। जाहिर सी बात है वो आ चुका होगा। अगर वो आ चुका होगा तो where are you coming from ना होकर क्या होना चाहिए, वेयर do you come from या फिर where have you come from. Where have you come from यहाँ पर बेटर होगा। Where have you come from, तुम कहाँ से आए हो। आर यू एन अमेरिकन, क्या तुम अमेरिकन हो। तो यहाँ पर 89 का ए, ए पार्ट मेरा है, where have you come from होना चाहिए। Where are you coming from गलत हो जाएगा, where are, where have you come from. देखिए इस सेंटेंस में अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है तभी कर पाओगे, क्योंकि ग्रामेटिकली तो इसमें कोई एरर है ही नहीं इन सेंटेंसेस में, लेकिन कॉन्सेप्ट और लॉजिकल थिंकिंग से आप चीज़ों को आसान कर सकते हो। तो यहाँ पर देखो कॉन्सेप्ट लगाओ, दिमाग लगाओ, तो क्या हो जाएगा। आप पूछोगे किसी इंसान से तब जब वो चीज़ वो आ, आ गया होगा, तो where where are you coming from गलत हो जाएगा। क्या होना चाहिए था, where have you come from या फिर where do you come from. मैं जो जाऊँगा वो where have you come from के साथ जाऊँगा। Where have you come from जो कंप्लीशन को दिखाता है, परफेक्ट। 90 नंबर में कह रहा है आई वेंट टू कनाडा, मैं कनाडा गया था। A few years ago for a holiday, जो फॉर अ हॉलीडे नहीं होना चाहिए था, यहाँ पर क्या होना चाहिए था, ऑन अ हॉलीडे होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था, ऑन अ हॉलीडे होना चाहिए था। एक्टिव मोड की जो वर्ब होती, सॉरी प्रपोजिशन होता है वो ऑन होता है। आपने बेसिक सिंपल तरीका है, ध्यान दीजिए। स्विच आप लाइट को ऑन करते हो, स्विच ऑन, तो लाइट एक्टिव मोड में हो जाती है। यानी अब जैसे मैं बोलूँ पर्सनस ऑन, क्या बोलेंगे, ऑन ड्यूटी बोलते हैं ना, ऑन ड्यूटी यानी कि अगर कोई इंसान को बोलो ऑन ड्यूटी तो वो क्या है, वो इंसान उस समय ड्यूटी पर है। यानी जो स्टेट जो क्या बोलते हैं एक्टिव मोड की जो प्रपोजिशन होता है वो ऑन होता है। ऑन प्रपोजिशन बहुत सारी चीज़ों का होता है, सरफेस के लिए भी होता है, क्लोज क्लोज्ड एरिया के लिए कुछ भी दिखाने के लिए वहाँ पे भी लगा सकते हैं, और भी चीज़ों के लिए ऑन लग जाएगा। तो ऑन यहाँ पर क्या होना चाहिए था, I went to Canada a few years ago. A few years ago, ago की बात की जा रही है तो पास्ट की बात है, सही है। I went to Canada a few years ago on a holiday. तो एट्टी नाइन, नाइन्टी नंबर में सी में प्रपोजिशन की एरर है, फॉर ना होकर यहाँ पर क्या होना चाहिए था, ऑन होना चाहिए था। 91 देखते हैं। 91 में क्वेश्चन में कह रहा है कि हमको यहाँ पर जम्बल्ड है, बहुत ही आसान है, आप आंसर बताइएगा जम्बल्ड में क्या हो जाएगा। फ्रॉम यूरोप टू अमेरिका, इसमें जो आंसर हो जाएगा S R P Q, S R P Q यानी 91 का बी बॉल हो जाएगा, 91 का बी बॉल हो जाएगा। 92 में जो आंसर हो जाएगा वो P R Q S, 92 में पी आर क्यू एस यानी सी हो जाएगा, 92 का सी हो जाएगा। नाइन्टी थर्ड का आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा Q P S R, Q P S R यानी कि option number D dog, ninety third का डी डॉग हो जाएगा Q P S R. Ninety four का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Q S R P, Q S R P यानी कि डी डॉग, 94 का अगेन डी डॉग हो जाएगा Q S R P.
नाइन्टी फाइव का आंसर क्या हो जाएगा? S Q R P. S Q R P किसमें है? ए में है। नाइन्टी फाइव का ए हो जाएगा। नाइन्टी सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा? नाइन्टी सिक्स का आंसर हो जाएगा Q P R S. Q P R S, Q P R S यानी डी डॉग। नाइन्टी सिक्स का डी डॉग हो जाएगा। नाइन्टी सेवन का आंसर क्या हो जाएगा? S R Q P, S R Q P यानी नाइन्टी सेवन का अगेन डी डॉग हो जाएगा। Ninety S R Q P. Ninety eight का आंसर क्या हो जाएगा? नाइन्टी एट का आंसर जो हो जाएगा वो S P R Q, S P R Q यानी सी हो जाएगा। नाइन्टी एट का सी हो जाएगा। नाइन्टी नाइन का आंसर क्या हो जाएगा? S R Q P, S R Q P यानी बी बॉल। नाइन्टी नाइन का जो आंसर हो जाएगा वो बी बॉल हो जाएगा। हंड्रेड का आंसर क्या हो जाएगा? हंड्रेड का आंसर बताइए ज़रा। द फर्स्ट जॉब यानी आर से स्टार्ट होना चाहिए था, और the first job he performed on reaching the post, हाँ आर क्यू, आर क्यू यानी कि R Q P S, hundred का डी हो जाएगा R Q P S, R Q P S यानी डी डॉग हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर वन ज़ीरो वन का क्या हो जाएगा? इसमें हमें क्या दिखाना है? कंप्लीशन ऑफ सेंटेंस। अच्छा, सेंटेंस को कंप्लीट करना है। तो क्वेश्चन वन नंबर वन में I asked two people the way to the station, मैंने दो लोगों से रास्ता पूछा, but neither of them could help me, लेकिन उन दोनों में से कोई किसी ने मुझे नहीं मदद कर सका। तो यहाँ पर ए हो जाएगा, वन ज़ीरो वन का ए हो जाएगा, बाकी सारे ऑप्शंस गलत हैं। हाउएवर नहीं होगा, येट फिर भी नहीं होगा, नेवरदलेस फिर भी नहीं होगा। तो ऑप्शन वन ज़ीरो वन का क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, but neither of them could help me. तो वन ज़ीरो वन का एक सौ एक का ए हो जाएगा। एक सौ दो में कह रहा है the room was very warm, जो रूम था बहुत ही गर्म था, उसका रीज़न क्या था गर्म होने का? Because the A C was set to moderate temperature, अगर मॉडरेट टेम्परेचर पे होता तो गर्म कैसे होता? Though the A C was set to very cold, though the A C was set to very cold, since the A C was not very warm in its temperature setting, ये भी गलत सही गलत है, मैच नहीं करा। Since the A C was in a very low temperature, अगर लो टेम्परेचर में तो बहुत ठंडा हो जाता है, उसका पीछे गलत है, यानी कि बिकॉज और दो में कोई एक लगेगा। अब देखो the room was very warm because the A C was set to moderate temperature, ये गलत है। The room was very warm though the A C was set to very cold, हाँ बिल्कुल ये सही हो जाएगा। दो जो है कॉन्ट्रास्ट दिखाता है, रूम बहुत ही गर्म था यद्यपि जो ए सी थी वो बहुत ही, though the A C was set to very cold, जो ए सी था वो ए सी का मोड था बहुत ही कोल्ड था, फिर भी रूम बहुत ही गर्म था, यानी ये सेंटेंस मैचिंग कर रहा है। दो आपको बताया ना, दो ऑल दो जो है कॉन्ट्रास्ट दिखाते हैं। वन ज़ीरो टू का बी बॉल सही आंसर होगा, वन ज़ीरो टू का बी ऑप्शन सही होगा। वन ज़ीरो थ्री देखते हैं, वन ज़ीरो थ्री में कह रहा है वी कुड लीव टुडे और वी कुड लीव टुमारो, आज हम जा सकते हैं या कल हम जाएँ, ये डिपेंड करता है हमारी बात पर, यानी क्या करेंगे यहाँ पर क्या हो जाएगा वन ज़ीरो थ्री का depending on what you prefer, depend ये करता है कि किसको आप प्रेफर कर रहे हो, तो यहाँ पर सी हो जाएगा।
मुझे लगता है सी हो जाएगा। इस बच्चे ने ए दिया है, ए नहीं होना चाहिए, यहाँ पर सी होना चाहिए। 103 का C, depending on what you prefer. 104 का आंसर क्या हो जाएगा? Mohan and I couldn't get into the house because, Mohan और मैं घर के अंदर तो नहीं जा सका, उसका रीज़न क्या था? Neither of us had the keys, हमारे हम में से किसी के पास की नहीं थी, तो neither of us had the keys है तो बेहद आसान है। 104 का ए होना चाहिए। सी बच्चे ने लगाया है जो कि गलत है, ए होना चाहिए 104 का ए। 105 का there are many good hotels you can choose to stay in, बहुत सारी होटल्स हैं और उनमें से वन ऑफ देम, किसी एक में से, तो वन ऑफ देम यानी 105 का बी बॉल हो जाएगा। 106 देख लेते हैं। 106 में जो आंसर हो जाएगा the bus service is very good, there is a bus every 10 minutes, यानी 106 का डी डॉग हो जाएगा। 107 में कह रहा है we live near a busy airport, the planes fly over our house, यानी क्या हो जाएगा, बाई आवर हाउस थोड़ा ना हो जाएगा, ओवर आवर हाउस, यानी सी हो जाएगा। 107 का सी हो जाएगा। Dan was very quiet, he did not say a word all the evening होना चाहिए था यहाँ पर, द इंटायर इवनिंग थोड़ा ना कुछ होता, ऑल द इवनिंग बेटर वर्ड है, ऑल द इवनिंग पूरी इवनिंग यानी शाम भर तक कुछ नहीं बोला वो, तो क्या हो जाएगा all the evening. Option number A 108 का ए होना चाहिए। हम्म, 108 का ए ही ठीक लग रहा है मुझे, ए ही होना चाहिए। 109 का देखते हैं, I don't like stories, stories मुझे नहीं पसंद है, मैं नहीं पसंद करता हूँ, रीज़न क्या है, कौन सी स्टोरीज को नहीं पसंद करते हो, which can have unhappy endings, बिल्कुल that have unhappy endings, which can have तो गलत हो जाएगा, दैट हैव अनहैप्पी एंडिंग्स, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी बेटर है। यहाँ पर 109 में I don't like stories that have unhappy, uh, endings, जिनकी अनहैप्पी एंडिंग्स होती है, तो यहाँ पर जो हो जाएगा 109 का हो जाएगा मेरे हिसाब से that have unhappy endings, option number C. 109 का सी। 1010 का not everything that happened was my fault, जो कुछ हर चीज़ जो हुआ था वो मेरी गलती नहीं थी, तो not everything that happened was my fault. अब हमें पता ना एवरीथिंग के बाद यहाँ पर रिलेटिव प्रोनाउन दैट ही लगेगा, तो, तो आसान ही है बन गया। Not everything that happened was my fault, which भी लगा सकते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन यहाँ पर that happened was my fault बेहतर ऑप्शन है। 1010 का ये हो जाएगा। 1011 यानी कि सॉरी 111 यानी 111, 111 का मैं ये आर सी पैराजम्बल है और इसका मैंने आंसर थोड़ा सा पढ़ा है, आप मैच करिएगा। ऑप्शन नंबर 111 इसमें जो हो जाएगा और मेरे हिसाब से they do not move to warmer place, the birds die of by of hunger in winter because they do not move to warmer places. Option number 11 का 111 का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। 111 यानी ट्रिपल वन यानी इसे नेल्सन नंबर बोलते हैं। नेल्सन नंबर यानी तीन वर्ड एक ही, तीन नंबर एक ही टाइप है, जैसे 222, 555 इस टाइप से। 111 नेल्सन नंबर बोलते हैं, क्रिकेट में अक्सर यूज किया जाता है नेल्सन नंबर 111। तो द बर्ड्स डाई, इसके लिए रीज़न क्या हो जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा, 111 का ए हो जाएगा।
एक सौ बारह में कह रहा है कि द एक सौ बारह का भी आंसर ए हो जाएगा। एक सौ तेरह का आंसर जो हो जाएगा वो होना चाहिए D dog, worry too much about future. एक सौ चौदह का जो आंसर होना चाहिए था वो मुझे लगता है बी बॉल होना चाहिए, इल एजुकेटेड। जाहिर सी बात है यहाँ पर एरोडाइट का एंटोनिम हमें बताना है। एरोडाइट मीन्स पांडित्यपूर्ण, बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा। इल एजुकेटेड मतलब कर, ना पढ़ा लिखा, तो तुम मैं पैसेज ना पढ़ता तब भी बता सकता था या कोई भी बता सकता था। एरोडाइट मीन्स होता है पांडित्यपूर्ण इंसान, बहुत ही पढ़ा लिखा विद्वान। तो इल एजुकेटेड मतलब ना पढ़ा हो, बिल्कुल अनपढ़, तो बी बॉल इसका हो जाएगा। एक सौ चौदह का भी तो आसान है। एक सौ पंद्रह का आंसर क्या हो जाएगा? मेरे हिसाब से प्रोग्रेस ऑफ मैनकाइंड जो है वो इसके इसकी बेहतर थीम है, तो जिस बच्चे ने जो काट दिया वही आंसर होना चाहिए यहाँ पर, सी प्रोग्रेस ऑफ मैनकाइंड। हालांकि जो थीम होती है वो चेंज भी हो सकती है। बेसिकली अगर आपको डाउट हुआ करे तो थीम छोड़ दिया करो पैसेज में, आरसी कम जो भी आरसी में हो। ये सेकंड पैसेज मैंने नहीं किया है, अगर आप सब लोग करिएगा आंसर मैच करिएगा, इसको मैंने नहीं किया है। जब मैं इसकी पीडीएफ फॉर्म अगर मुझे मिलेगी तो अगर ये, क्योंकि ये हार्ड कॉपी तो नहीं है, सॉफ्ट कॉपी सॉफ्ट कॉपी है मेरे पास, अगर हार्ड कॉपी मुझे मिलती है तो मैं उसे टिक करके अपने पीडीएफ फॉर्म में TELEGRAM CHANNEL पर दे दूंगा और TELEGRAM CHANNEL की लिंक मैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो हमने ये क्वेश्चन देख लिए हैं, आप सभी अपना स्कोर मैच करिएगा और बताइएगा कि किसको कितना स्कोर मिला है या किसका कितना स्कोर हुआ है। बाकी जो आपके अकॉर्डिंग कोई आंसर अगर लग रहा हो कि ये सर ऐसा होना चाहिए तो फिर उसका भी रीज़न बताइएगा। और फिर अगर आप लॉजिकल आंसर दे रहे हैं और रीज़न भी आपका लॉजिकल है तो मैं ज़रूर उस पर डिस्कस करूँगा, कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप कहेंगे कि इसका डिटेल में वीडियो सर बना दीजिए तो मैं इसका डिटेल में डिस्कशन भी करा दूँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, अपना ध्यान रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।